Hello everyone and welcome back. आज हम एक नया यूनिट शुरू करने जा रहे हैं जिसका जो है यूनिट नंबर 2। यूनिट नंबर 2 का नाम है national income accounting, one of my favourite units. इतना मजा आएगा इस यूनिट को पढ़ के, इतना मजा आएगा ना, तुम्हें लगे तुम्हारा मैक्रो इकोनॉमिक्स फेवरेट सब्जेक्ट बन जाएगा इसको पढ़ने के बाद, क्योंकि यहां पर बहुत सारे रियल लाइफ चीजों के बारे में हम सीखेंगे। ये देश कैसे चलता है, नेशनल इनकम क्या होता है। चैप्टर का नाम है national income, national income accounting. Accounting तो तुम जानते ही हो किसको बोलते हैं, अकाउंटिंग तो तुम करते ही आ रहे हो बचपन से, मतलब जब से कॉमर्स के लाइन पर आए हो तब से अकाउंटिंग। अब की बार हम नेशनल इनकम को निकालेंगे। हम हमारा इनकम तो निकालते हैं, हम हमारे टीचर का इनकम भी निकाल लेते हैं। कॉलेज में बैठकर, आ, उसको ट्यूशन में बैठ के ये मास्टर कितना कमा रहा होगा, वह number of student into fees करके। अब की बार तुम्हें मौका मिल रहा है इस देश का इनकम को निकालने का, जिसका नाम है टॉपिक का नेशनल इनकम। यूनिट नंबर 2 को आज हम शुरू करेंगे, ठीक है। ये वाले सीरीज में हम पूरा मैक्रो इकोनॉमिक्स का सारा वीडियोस जो कि B.COM के एग्जाम्स के लिए रेलेवेंट है वो हम डाल रहे हैं। पूरा सिलेबस हम लोग कवर करवाने वाले हैं इस वाले सीरीज के अंदर, पूरा फुल सीरीज। ये सीरीज का नाम ही है फुल सीरीज। B.COM ओडिशा के बच्चों के लिए स्पेसिफिकली ये बनाया जा रहा है। हमारा पूरा चैनल डेडिकेटेड है ओडिशा के सिलेबस के अकॉर्डिंग, पूरे ओडिशा में सेम सिलेबस है और हम ओडिशा के बच्चों के लिए B.COM की क्लासेस देते हैं। बाकी यूनिवर्सिटी के अगर कोई देख रहे हैं तो ऑल ओवर इंडिया हर यूनिवर्सिटी का सिलेबस 99% सेम है, तो तुम चाहो तो देख सकते हो, नहीं चाहो तो तुम्हारी मर्जी है, ठीक है। चलो शुरू करते हैं unit number 2, national income accounting. अब टॉपिक को शुरू करने से पहले हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल एप्लीकेशन का तुम्हें लिंक दिया गया है, जहां पर तुम्हें इस ये जो नोट्स मैं जिससे तुम्हें पढ़ाता हूं वो plus detailed version of notes plus past year के पेपर्स प्लस बहुत सारे practice questions plus suggested questions जो एग्जाम्स में आ सकते हैं, ये सारा चीज तुम्हें वहां पर मिल जाएगा। डाउट सॉल्विंग सेशंस भी होते हैं, साथ में हमारा लाइव सेशंस भी हम लोग कंडक्ट करवाते हैं। तो ये सब कुछ तुम्हें मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर मिलेगा। मोबाइल ऐप को जरूर से डाउनलोड कर लेना, बहुत सारे फ्री कंटेंट भी वहां पर तुम्हारे लिए हम लोगों ने अपलोड करके रखे हुए हैं। साथ में एक मोबाइल नंबर दिया गया है, वो मोबाइल नंबर में अपने कॉलेज का नाम को मैसेज कर देना, WhatsApp कर देना, जिससे कि हम तुम्हें तुम्हारे कॉलेज के ग्रुप में ऐड कर दें, ठीक है। चलो फटाफट से शुरू करते हैं national income accounting, one of my favourite units. सब चैप्टर का नाम है National Income Accounting. अब ये नेशनल इनकम होता क्या?
सर एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आता है? एग्जाम में 1 मार्क का क्वेश्चन, 2 मार्क्स का क्वेश्चन इस वाले यूनिट से बहुत सारे आते हैं। मतलब जनरली अगर तुम देखोगे 10 तो क्वेश्चन है तो यूनिट 2 से 3-4 क्वेश्चन रहेगा, यूनिट 1 से 1-2 रहेगा, यूनिट 3 और 4 से भी 2-3 2-3 रहेगा, लेकिन यूनिट 1 2 से बहुत सारे क्वेश्चंस तुम्हें एग्जाम में देखने को मिलेंगे। ओवरऑल वेटेज उतना ही होता है, लेकिन क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां से बहुत सारे आते हैं। बहुत बार अक्सर मैं देखा हूं पेपर में न्यूमेरिकल क्वेश्चन जनरली ओडिशा के सिलेबस में नहीं आता है, लेकिन बहुत बार आया हुआ भी है, ऐसा नहीं कि आता ही नहीं है। न्यूमेरिकल क्वेश्चन जनरली नहीं आता है लेकिन आता भी है। तो मैं क्या करूंगा, जो नेशनल इनकम से रिलेटेड न्यूमेरिकल क्वेश्चंस है उसको यूनिट के एंड में करवाऊंगा, लास्ट में। पहले सारा थ्योरेटिकल टॉपिक कवर करवा दूंगा, यूनिट कंप्लीट करवा दूंगा, उसके बाद 3 से 4 क्लास में न्यूमेरिकल क्वेश्चन करवाऊंगा। तुम अपने कॉलेज का पास्ट ईयर का पेपर देख लेना, अगर तुम्हारे कॉलेज में बोलते हैं न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा तो तुम न्यूमेरिकल वाले वीडियोस को देख लेना, अगर नहीं आएगा तो वो 3-4 वीडियोस को तुम स्किप कर देना। बात समझ में आया? तो हम अभी यूनिट नंबर 2 को शुरू कर रहे हैं। यूनिट नंबर 2 का स्टार्टिंग में हम सारा थ्योरेटिकल पोर्शन को पढ़ेंगे। तो अभी मैं जो पढ़ाऊंगा वो सब कुछ पढ़ना है। जब मैं न्यूमेरिकल शुरू करूंगा मैं तुम्हें बता दूंगा कि आज से मैं न्यूमेरिकल पढ़ा रहा हूं, तो ये वीडियोस को तुम्हारी मर्जी है, अगर तुम्हारे कॉलेज में न्यूमेरिकल आता है तो देखना, नहीं आता है तो मत देखना। क्लियर है? अभी के लिए सभी को ये वीडियोस को देखना है, पूरा सिलेबस को पढ़ना है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। Definition of national income. National income का क्या डेफिनेशन होता है, किसको बोलते हैं national income? National income is the total value of total value of all the final goods and services, all the final goods and services produced in an economy during a specific period of time. ये specific period of time जो होता है ये जनरली 1 ईयर होता है। एक साल के अंदर में जितना भी हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज बनाए हैं उसका टोटल वैल्यू को हम बोलते हैं नेशनल इनकम। मैं पूछूं तुम्हारा इनकम क्या है, मान लो तुम्हारे घर में, तुम्हारा फैमिली में 4 लोग हैं, पापा, मम्मी, तुम बेटा या तुम ये बेटी, लड़की देख रही है तो बेटी, लड़का देख रहा है तो बेटा, जो भी। मान लो ये 4 लोग हैं तुम्हारे फैमिली में। पापा का इनकम है 1 लाख रुपीस पर मंथ, ठीक है। मम्मी का इनकम है 1,20,000 रुपीस पर मंथ, ठीक है। बेटा नालायक है, 0 कमाता है, बेटी मान लो 10,000 रुपए कमाती है, मान लेते हैं अभी तो पढ़ाई कर रहे हो तो हो सकता है कहीं पे छोटा मोटा कुछ काम करके हजार दस हजार कमा लेते हो। टोटल फैमिली का इनकम कितना हो गया सर? फैमिली का इनकम तो 1 लाख प्लस 120, 2,20,000, ये नालायक बेटा 0 और 10,000, मतलब 2,30,000 रुपीज का इनकम हो गया।
टू लाख थर्टी थाउजेंड रुपीज का इनकम फैमिली का हो। तो तुम जब अपने फैमिली का इनकम निकाल सकते हो, तुम्हारे फैमिली में चार लोग हैं, सभी का इनकम को टोटल करके तुम फैमिली इनकम निकाल सकते हो, तो क्या हम नेशनल इनकम नहीं निकाल सकते? तो नेशनल इनकम में क्या सर पूरे इस नेशन में जितने भी लोग हैं सभी के इनकम को टोटल करना पड़ेगा? यस, सभी के इनकम को टोटल करना पड़ेगा। हमारे नेशन के अंदर में 140 करोड़ प्लस पॉपुलेशन है। हम जब सभी के इनकम को टोटल कर देते हैं तो हमें मिल जाता है नेशनल इनकम। लेकिन क्या ये पॉसिबल है कि हम एक्यूरेटली पूरे 140 करोड़ लोगों के इनकम को टोटल कर पाए? ये एक्यूरेटली पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए क्या किया गया है, कुछ फॉर्मूलाज बनाया गया है, कुछ मेथड्स बनाए गए हैं जिससे हम नेशनल इनकम को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, देखना, national income is the total value of total value of all the final goods and services produced in the economy during a specific period of time. It includes both public and private. Public जितना पैसा कमा रहा है प्लस प्राइवेट बिजनेसमैन जितना कर रहा है, मतलब गवर्नमेंट जितना बना रहा है और प्राइवेट जितना बना रहा है, सबको मिला देंगे। गवर्नमेंट का भी आ जाएगा प्लस प्राइवेट का भी आ जाएगा। Public and private sector and encompasses everything from hair cut to housing. Hair cut को भी इंक्लूड करेंगे, घर बनाने को भी इंक्लूड करेंगे, खाना बनाने को भी इंक्लूड करेंगे, रेस्टोरेंट चलाने को भी इंक्लूड करेंगे, गुपचुप ठेला को भी इंक्लूड करेंगे, तो फाइव स्टार होटल को भी इंक्लूड करेंगे। मतलब सब कुछ हेयर कट से लेकर घर से लेकर हर एक चीज को इंक्लूड कर लेंगे। From medical care to national defence, हर एक चीज इंक्लूड होगा। तो सब कुछ को जब हम इंक्लूड कर लेंगे तो उसे हम नेशनल इनकम बोलेंगे। सर ये तो कैलकुलेट करना बहुत ही डिफिकल्ट वाली बात हो जाएगी। नहीं, अगर मेरे साथ चलते रहोगे तो जिस तरीके से हम यूनिट वन को कंप्लीट किए, बहुत बेहतरीन तरीके से पूरे exam relevant with concept clarity मैं पूरे यूनिट टू को भी तुम्हारा कवर करवा दूंगा। ठीक है, आ जाओ, सबसे पहले समझते हैं कुछ कॉन्सेप्ट को। देखो ये यूनिट मैं बता दूं मेरा फेवरेट यूनिट है। ठीक है, यूनिट नंबर टू, मतलब फेवरेट तो क्या बोलूं, पूरा मैक्रो इकोनॉमिक्स और माइक्रो दोनों मेरा फेवरेट है। ठीक है, लेकिन ये जो स्पेसिफिक यूनिट है इसको मैं तुम्हें अपने तरीके से पढ़ाऊंगा क्योंकि इसमें मेरा एक्सपर्टीज है। मैं कई सालों से पढ़ाते आ रहा हूं नेशनल इनकम। अगर मैं मेरे तरीके से पढ़ोगे तो मैं गारंटी देता हूं एग्जाम में एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसीलिए बुक को रख दो साइड में, मैं जिस तरीके से पढ़ा रहा हूं नेशनल इनकम एक बार मेरे तरीके से पढ़ के देखो, उसके बाद तुम्हें दुनिया में कहीं पर भी नेशनल इनकम कहीं से भी पढ़ोगे तो पसंद नहीं आएगा, क्योंकि ये तरीका तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। आ जाओ शुरू करते हैं नेशनल इनकम। ऊपर कुछ वर्ड्स लिखे गए हैं, जीडीपी एट एमपी। सर ये क्या होता है?
जीडीपी एट एमपी। तुम्हें अक्सर ना इस चैप्टर में ऐसे बहुत सारे वर्ड्स दिखेंगे, जैसे मैं लिख दूं कुछ एग्जांपल्स, क्या-क्या दिखने को मिलेगा क्वेश्चंस में। तुम्हें कभी जीडीपी एट एमपी दिया हुआ है, कभी तुम्हें दिया हुआ है एनडीपी एट एमपी, कभी तुम्हें दिया हुआ है एनएनपी एट एमपी, कभी दिया हुआ है एनएनपी एट एफसी, कभी दिया हुआ है एनडीपी एट एफसी, कभी दिया हुआ है जीडीपी एट एफसी, कभी दिया हुआ है एनडीपी एट एनडीपी एट एफसी हो गया, कभी कुछ और दिया होगा, मान लो एनएनपी एट एमपी, ये भी हो गया था, चलो ये भी हो गया, तो मैं इसको मिटा देता हूं। तो ऐसे करके तुम्हें बहुत वैरायटी के वर्ड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अब हमको समझ में नहीं आता अक्सर, सर इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, ये सब का मतलब क्या है, इसके और इसके बीच में डिफरेंस क्या है, इसके इसके बीच में क्या डिफरेंस है। तो हमें अक्सर ये समझ में नहीं आता है, किसी भी बच्चे को ये समझ में नहीं आएगा जो नॉर्मल सा बात है, क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं ये बहुत ही कंफ्यूजिंग है, ठीक है। तो ये समझना बहुत मुश्किल होता है। तो इसको समझाने का या इसको समझने का मैं एक आसान तरीका तुम्हारे लिए लेकर आया हूं, ठीक है। आ जाओ देखते हैं क्या है आसान तरीका। नॉर्मली क्या होता है, मान लेते हैं तुम्हें जीडीपी एट एमपी दिया है। मैं पहले तुम्हें जीडीपी एट एमपी का मतलब समझा दूं। देखो ये जो जी होता है, ये जो जी वर्ड होता है, यहां पर दो वैरायटी पॉसिबल है, या तो ये जी होगा या तो ये एन होगा, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। ये जी दो तरीके से बदल सकता है, या तो स्टार्टिंग वर्ड जी होगा या तो स्टार्टिंग वर्ड एन होगा। जी का मतलब है ग्रॉस और एन का मतलब है नेट, ठीक है। या तो ग्रॉस होगा या तो नेट होगा, इसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। ये जो नेक्स्ट वर्ड है ये तो या तो ये डी होगा या तो ये एन होगा। डी का मतलब है, डी का मतलब है डोमेस्टिक और एन का मतलब है नेशनल। इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। मतलब पहला लेटर को हम दो तरीके से बदल सकते हैं, या तो जी लिख सकते हैं या तो एन लिख सकते हैं। सेकेंड लेटर जो है उसको भी दो तरीके से कर सकते हैं, या तो डी कर सकते हैं या तो एन कर सकते हैं। तीसरा हमेशा पी रहता है, तीसरा हमेशा पी का पी रहेगा, ये कभी नहीं बदलेगा, ठीक है। और लास्ट वाला जो है ये या तो एफसी होगा या तो एमपी होगा। बस जैसे इस वाले में एमपी है तो या तो ये एफसी हो सकता है या तो एमपी हो सकता है। तो टोटल तीन ही कॉन्सेप्ट है, या तो जी एन बनेगा या तो एन जी बनेगा, या तो हम जी को एन करेंगे या तो एन को जी करेंगे, या तो डोमेस्टिक को नेशनल करेंगे या तो नेशनल को डोमेस्टिक करेंगे, या तो एफसी को एमपी करेंगे या तो एमपी को एफसी करेंगे। बात समझ में आया? तो टोटल जो पॉसिबिलिटीज हैं, जो पूरे नेशनल इनकम चैप्टर में जो ये जो वर्ड्स लिखा होता है इसका जो पॉसिबिलिटीज है, इसमें टोटल इतने पॉसिबिलिटीज ही हैं, जी को एन, एन को जी, डोमेस्टिक का डी को नेशनल, डोमेस्टिक को नेशनल, नेशनल को डोमेस्टिक, और एमपी को एफसी और एफसी को एमपी। एमपी का मतलब होता है मार्केट प्राइस, मार्केट, और एफसी का मतलब होता है फैक्टर कॉस्ट। एमपी और एफसी, क्लियर है बात? तो इस तरीके से हम टोटल तीन कॉन्सेप्ट को समझेंगे। पहला है gross to net, net to gross, दूसरा है domestic to national, national to domestic, तीसरा है factor cost to market price, market price to factor cost. तो सर बता दो क्या क्या पॉसिबिलिटीज है। देखो पहला ऑप्शन, अगर हम इसी को चेंज करें तो पहला है G D P at, G D P at M P दिया था हमें, तो इसको हम चेंज कर सकते हैं N D P at M P में। बाकी सब कुछ सेम है, क्या बदल गया, जी एन में बदल गया, या एन को जी कर सकते हैं। डोमेस्टिक को नेशनल या नेशनल को डोमेस्टिक कर सकते हैं, और एफसी को एमपी या एमपी को एफसी कर सकते हैं। टोटल तीन प्रकार का कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ पर होता है। चलते हैं, सबसे पहले समझते हैं कि ये ग्रॉस को नेट या नेट को ग्रॉस कैसे किया जाता है। उसके बाद समझेंगे डोमेस्टिक को नेशनल, नेशनल को डोमेस्टिक कैसे किया जाता है, और उसके बाद समझेंगे फैक्टर कॉस्ट को मार्केट प्राइस और मार्केट प्राइस को फैक्टर कॉस्ट कैसे किया जाता है। ठीक है, सबसे पहला आ जाते हैं फर्स्ट पॉइंट में, ग्रॉस को नेट या नेट को ग्रॉस, ग्रॉस वर्सेस नेट। या तो नेट को ग्रॉस करेंगे या तो ग्रॉस को नेट करेंगे। ठीक है, डेप्रिसिएशन जानते हो क्या होता है? बचपन में पढ़े हो डेप्रिसिएशन। What is depreciation? जब भी सर हम किसी एसेट को यूज करते हैं तो विथ ओवर टाइम वो एसेट का वैल्यू धीरे धीरे कम होता है। तो जो ओवर टाइम एसेट का वैल्यू धीरे धीरे कम हो रहा है, एसेट जो पुराना हो रहा है, एसेट का जो वैल्यू कम हो रहा है, उस जो वैल्यू को कम होता है उसको हम बोलते हैं डेप्रीशिएशन। हर साल हम बुक्स ऑफ अकाउंट्स में अकाउंटिंग पढ़े हो, अकाउंट्स में जो एसेट्स होता है उसके ऊपर डेप्रीशिएशन चार्ज करते हैं। तो जब भी हम एसेट खरीदते हैं, मान लो मैं एक लाख रुपए का एक बाइक खरीदा, ठीक है, एक साल बाद मैं इस पर 20% का डेप्रीशिएशन चार्ज कर दिया, डेप्रीशिएशन, तो डेप्रीशिएशन कितना हो जाएगा, 20,000, बचेगा कितना, 80,000। ये जो 80,000 रुपए है इसको मैं बोलूंगा नेट वैल्यू। ये जो 1 लाख है this is my gross value. Gross value मतलब डेप्रीशिएशन से पहले का अमाउंट, इसको हम बोलते हैं ग्रॉस, और डेप्रीशिएशन के बाद का अमाउंट इसको हम बोलते हैं नेट। ठीक है, तो अगर मुझे ग्रॉस से नेट जाना है तो मैं क्या कर दूंगा, डेप्रीशिएशन को माइनस कर दूंगा। अगर मुझे नेट से ग्रॉस जाना है तो मैं क्या कर दूंगा, डेप्रीशिएशन को रिटर्न ऐड कर दूंगा, तो मैं कहां पहुंच जाऊंगा, 1 लाख रुपए में पहुंच जाऊंगा। तो ग्रॉस और नेट का जो फर्क होता है वो डेप्रीशिएशन का फर्क होता है। ठीक है, डेप्रीशिएशन में क्या करते हैं हम लोग, देखो अगर मुझे ग्रॉस से नेट जाना है, अगर मुझे क्वेश्चन में ग्रॉस वैल्यू दिया है, मुझे नेट वैल्यू निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, यहां पर माइनस डेप्रीशिएशन, मैं कर दूंगा माइनस डेप्रीशिएशन। अगर मुझे नेट वैल्यू दिया है और ग्रॉस वैल्यू निकालना है तो मैं क्या कर दूंगा, यहां पर प्लस डेप्रीशिएशन, प्लस कर दूंगा डेप्रीशिएशन को। तो बेसिकली टोटल ओवरऑल कॉन्सेप्ट मेरा क्या बोलता है, ओवरऑल कॉन्सेप्ट बोलता है कि हमें डेप्रीशिएशन का क्या करना होता है। अगर हमको ग्रॉस वैल्यू में से नेट वैल्यू फाइंड आउट करना है तो हम शांति से क्या करेंगे, सिर्फ एक काम करेंगे, डेप्रीशिएशन को माइनस कर देंगे। ठीक है, अगर हमें नेट वैल्यू में से ग्रॉस वैल्यू निकालना है तो हम क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन को ऐड कर देंगे। तो अभी तुम मुझे करके बताओगे, सभी का रिप्लाई मुझे कमेंट बॉक्स पर चाहिए। जितने भी बच्चे ये वीडियो को देखेंगे सबका रिप्लाई कमेंट बॉक्स पर आना चाहिए। एक कमेंट हर वीडियो में जरूर से किया करो ताकि हमें पता चले कौन सा बच्चा हमारे साथ कनेक्टेड है। अगर तुम कमेंट नहीं करोगे तो कभी भी हमको तुम्हारे बारे में पता नहीं चलेगा। ठीक है, तो कमेंट जब भी वीडियो देखते हो, हर वीडियो के नीचे आदत बना लो, यूट्यूब में चाहे तुम किसी का भी वीडियो देख रहे हो, एक कमेंट या तो थैंक यू लिख दो, कुछ नहीं लिखना है तो थैंक यू लिख दो, या तो बस, अ, वेरी गुड कुछ भी लिख दो, एक कमेंट जरूर से लिखो जिससे तुम्हें टीचर से तुम कनेक्ट हो पाओगे या टीचर तुमसे कनेक्ट कर पाएगा। ठीक है, चलो अगर मुझे ग्रॉस से नेट निकालना है तो माइनस डेप्रिसिएशन, नेट से ग्रॉस निकालना है तो प्लस डेप्रिसिएशन। आते हैं क्वेश्चन में, समझते हैं कैसे होगा। Mister A purchased a car costing 5 lakh rupees on एक चार दो हजार, कितना ले लें, 2024 ले लेते हैं, मान लेते हैं। ठीक है, depreciation at the rate of 20%, calculate net value on thirty first three two thousand twenty five. क्या करोगे बताओ? सिंपली सर ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन हो गया, हमें सर आप इतना कमजोर समझे नहीं बच्चों मैं तुम्हें कमजोर नहीं समझा। आओ देखो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हमारे पास ग्रॉस वैल्यू, ये क्या यार दूसरा कलर सिलेक्ट किया था मैं, हाँ हमारे पास ग्रॉस वैल्यू है, कितना है फाइव लाख, पांच लाख रुपए का ग्रॉस वैल्यू है, माइनस कर देंगे depreciation at the rate of twenty percent, मतलब सर इसको मिटा दो, डेप्रिसिएशन हम माइनस कर देंगे कितना, एक लाख रुपए, तो नेट वैल्यू कितना आ जाएगा, नेट आ जाएगा हमारा चार लाख रुपए। तो बस सिंपली इतना ही करना है। अगर हमें ग्रॉस वैल्यू दिया है, नेट निकालना है तो माइनस डेप्रिसिएशन, नेट दिया है ग्रॉस निकालना है तो प्लस डेप्रिसिएशन। टोटल हमारा काम इतना ही है। नेट को ग्रॉस, ग्रॉस को नेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, या तो डेप्रिसिएशन को माइनस करके नेट निकालेंगे और नेट में डेप्रिसिएशन को ऐड करके हम लोग ग्रॉस वैल्यू निकालेंगे। सर आप कहाँ गायब हो गए? मैं गायब नहीं हुआ हूँ, एक्चुअल में लाइट चला गया जिसके कारण ये ऊपर के जो लाइट्स हैं ये बंद हो गए, लेकिन स्क्रीन में तुम्हें सब कुछ क्लियर दिखेगा, ठीक है। तो हम पढ़ाई कर सकते हैं, हम पढ़ाई को नहीं रोकेंगे कभी भी। चलो नेक्स्ट, हमारा पहला कॉन्सेप्ट था डेप्रिसिएशन का, डेप्रिसिएशन का कॉन्सेप्ट हो गया। अब आते हैं concept number two, domestic versus national, national versus domestic. अगर हमें डोमेस्टिक इनकम दिया है, नेशनल इनकम निकालना है, तो क्या करेंगे, तो इसमें हम एन एफ आई ए का ट्रीटमेंट करेंगे। डोमेस्टिक टू नेशनल जाने के लिए और नेशनल टू डोमेस्टिक आने के लिए हम क्या करेंगे, N F I A, N F I A. Sir what is N F I A? N F I A होता है net factor income from abroad, ठीक है। शायद ये समझाना अभी के लिए डिफिकल्ट होगा। अच्छा चलो हम एक काम करते हैं, हम हमारे वीडियो को यहां तक सीमित रखते हैं आज के लिए, ठीक है। इसके बाद का टॉपिक जो है उसको हम नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। कुछ दिक्कत के कारण हम इसके बाद आज नहीं पढ़ पाएंगे, हम आज के लिए यहीं पर स्टॉप करते हैं। इसके बाद का जो टॉपिक होगा वो हम नेक्स्ट क्लास में यहीं से शुरू करेंगे, इस टॉपिक को रिवाइज करेंगे और इसके बाद आगे चलेंगे, ठीक है। चलो bye bye everyone and thank you.